तो दोस्तों देख सकते हैं अभी हम नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के ऑफिशियल साइट पे, और दोस्तों अभी आप सभी के लिए एक गुड न्यूज़ है। आप सभी स्टूडेंट को पता होगा कि जितने भी 2023-24 स्टूडेंट है उसमें डिफरेंट टाइप की स्कीम में मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन होना स्टार्ट हो चुका है। ऑलमोस्ट आपके एप्लीकेशन रिवैलिडेशन में गए थे, फिर रिवैलिडेशन के आने के बाद भी कुछ स्टूडेंट का यहाँ पे मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ, कुछ का हुआ, और फाइनली आज उनमें से कुछ स्टूडेंट का मुझे मैसेज आया और फाइनली उनका भी सिलेक्शन हो गया। अब इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे कि यहाँ पे मेरिट लिस्ट सिलेक्शन आपका कब होगा, पेमेंट कब आएगा, 2023-24 को लेके साढ़े जितनी भी अपडेट्स होंगी आपके साथ यहाँ पे शेयर करने की कोशिश करेंगे। अभी जो है यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे पास उसकी स्क्रीनशॉट है, बताऊंगा इसके स्कीम नेम क्या है। अभी आप देख पा रहे हो यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ बिहार के स्टूडेंट हैं 2023-24, यहाँ पे देख सकते हो। Application send to PFM for payment और मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन भी यस हो चुका है, बट यहाँ पे टोकन नंबर भी इस बंदे का जनरेट हो गया, यहाँ पे मैंने ब्लर कर रखी है। तो इस चीज़ को आप यहाँ पे नोटिस एक बार ज़रूर कर लेना, ठीक है, क्योंकि 2023-24 की बात कर की जा रही है, न कि 2022-23 की, राइट। अब आपका नहीं हुआ तो आपका कब होगा, अब वो भी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ये यूपी के स्टूडेंट है, यहाँ पे देख सकते हो, इनका भी application send to PFM for payment हो चुका है। भाई साहब के टोकन नंबर पे जनरेट हो चुके हैं, मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन भी हो चुका है। अब यहाँ पे अगर नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे आए तो देख सकते हैं डिफरेंट टाइप की स्कीम है, और आपको पता है कि जो भी नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे जो इस बार पेमेंट का जो प्रोसीजर था, इस बार काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे डिले हुआ ड्यू टू अनवांटेड चीज़ें, या फिर मॉडलिटी चेंज हो गई, या फिर कुछ चीज़ें यहाँ पे हो गई फ्रॉड की वजह से, या फिर जो इंस्टीट्यूट थे वो एग्जिस्ट ही नहीं करते थे रियल में, जो स्टूडेंट है वो एग्जिस्ट ही नहीं करते थे, जिसकी वजह से काफ़ी डिले हुई। बट इस बार वो स्कीम को पर्टिकुलरली इस बार ये किया गया है कि जो भी स्कीम में डिले हो रही थी उस स्कीम को ही पूरी तरीके से डिले कर दिया, लेकिन दूसरे वाली स्कीम को पैरेलली आगे कंटिन्यू इन्होंने किया है। जैसे कि इसका सीधा साधा एग्जाम्पल आप देख सकते हो, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस के अंतर्गत टॉप क्लास के जो स्कीम है, चाहे वो हमारे ऐसे स्टूडेंट के लिए हो, अभी देख सकते हैं इनका डेट सारी क्लोज है, इनके स्टूडेंट का यहाँ पे मेरिट लिस्ट में चयन हुआ है। जैसे कि जो मैं अभी स्क्रीनशॉट आपका दिखा रहा हूँ, अगर आप टॉप क्लास ऐसे स्टूडेंट को हो तो आप भी एक बार चेक करना, आपकी भी मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन यहाँ पे ज़रूर हो गया होगा। इसके अलावा अभी मैं बात करता हूँ, यहाँ पे बहुत सारे अभी स्कीम है, जैसे कि मान लीजिए सीएसएस स्कीम है, इसके अलावा हमारे डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन के एनएमएस स्कीम है, इसके अलावा और department of empowerment person with disabilities है, इन सभी का मेरिट लिस्ट में चयन धीरे धीरे होना स्टार्ट हो गया। ऑलमोस्ट 80% स्टूडेंट का सिलेक्शन हो चुका है। अगर आपका नहीं सिलेक्शन हुआ तो एक बार नीचे कमेंट में ज़रूर आप अपनी प्रॉब्लम को शेयर करके जाना। अभी इनकी बात कर लेते हैं सीधे साधे पेमेंट कब आएगा। तो यार जैसे कि आपको पता है कि सेंड टू पीएफएमएस हो गया, मतलब कि NSP से इनका काम बिल्कुल ख़त्म हो गया। अब इनका सारे काम जो हो गए वो पीएफएमएस यानी पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम करेगा। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं, टोकन नंबर जब तक जनरेट नहीं होता आपकी स्टेटस NSP कभी शो नहीं करती पीएफएमएफ वाली, क्योंकि जो पीएफएमएफ पे जाता है वो फाइल ट्रांसफ़र होता है और फाइल की एक यूनिक कोड आईडी होता है जिसे हम टोकन नंबर कहते हैं, ठीक है। तो वो टोकन नंबर एक शॉर्ट टर्म के लिए होता है। आ, बाकी इसका डिटेल में मैं नहीं जाऊँगा। आप ये समझ लीजिए एक टोकन नंबर शॉर्ट टर्म के लिए होता है और उस टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग अगर उस पर काम नहीं किया तो ये टोकन एक्सपायर भी हो जाते हैं। फिलहाल के लिए अगर आपको टोकन जनरेट हो गया तो आपको पीएफएमएस की ऑफिशियल साइट पे आनी है, अपनी स्टेटस चेकआउट करनी है। अभी फिलहाल के लिए पीएफएमएस पे कुछ एरर आ रहा है, an error has occurred this page, please contact administrator, इस तरीके की प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है। तो इससे आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप रेगुलरली बेसिस पे चेकआउट करो। अगर पीएफएमए पे आपका pending for succession generation under ministry show कर रहा है या फिर आपके रिकॉर्ड पिछले साल के ही अभी शो कर रहे हैं, पिछले साल के अभी शो कर रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको टाइम और लगेगा। और अगर आपका pending for succession generation under ministry कर रहा है तो ये आपके लिए well and good chance है कि आपकी पेमेंट बहुत जल्दी यहाँ पे रिलीज़ की जाएगी। अभी मैं बात करता हूँ कि कब रिलीज़ करी जाएगी और जिन स्टूडेंट का मेरिट लिस्ट में चयन नहीं हुआ है उनका कब होगा, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अभी देख सकते हो ये मंथ चल रहा है, मार्च की एंडिंग यहाँ पे बहुत क्लोज है, ठीक है। तो मार्च की एंडिंग बहुत क्लोज है और आपको पता है कि एक अप्रैल से फाइनेंशियल ईयर भी स्टार्ट होने वाला है और अभी यहाँ पे यहाँ पे एक तरीके से बोल सकते हैं कि हमारी वोटिंग भी स्टार्ट होने वाली है। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए अप्रैल के फर्स्ट वीक से यहाँ पे पेमेंट आनी स्टार्ट हो जाएगी। आप देख लेना अप्रैल के फर्स्ट वीक से कुछ कुछ स्कीम के हैं जो वो पेमेंट करना रिलीज़ करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो अभी आप सबसे इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि अपनी स्टेटस को डेली बेसिस पे रेगुलरली बेसिस पे चेकआउट करो, क्या चेंजेस आ रही है क्या नहीं, वो चीज़ें ज़रूर आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना या पर्सनल इंस्टाग्राम पे A dot M D Shoaib user I D पे वहाँ पे अपनी स्क्रीनशॉट ज़रूर शेयर कर सकते हो, ताकि उसके बेसिस पे जो भी कुछ होता है मैं आपको वहाँ पे रियल टाइम में अपडेट्स आपको प्रोवाइड करता रहूँ। फिलहाल के जिनका मेरिट लिस्ट में चयन नहीं हुआ है 2023-24 के हैं, तो आप बिल्कुल भी आप चिंता ना करें, धीरे धीरे यहाँ पे मेरिट लिस्ट में चयन है ना होना स्टार्ट हो चुका है। और अगर आप 60% से अबव हो तो क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हो, अगर 80 70 टू 80 परसेंट में हो तो गुड हो, मतलब बेटर हो, और 80 से ऊपर हो तो भाई बेस्ट हो। और इसके साथ ही इनकम सर्टिफिकेट अगर 1 लाख या 2 लाख, एटलीस्ट आपका 2 लाख है तो भी आपका चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन होने के लिए भी आपको यहाँ पे 2 लाख से इनकम ज़्यादा है तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे आ, ये नहीं कहूँगा कि आपके लिए बहुत बड़ी यहाँ पे दिक्कत होगी, लेकिन थोड़ा सा आपके लिए चैलेंजिंग हो जाएगी। 2 लाख से अगर एबव है, 1 लाख के भीतर है तो भाई साहब आपको बिल्कुल सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो आप सभी स्टूडेंट अभी ये बताइए आपने कौन सी स्कीम में अप्लाई किया है और क्या आपका मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन हो गया है। सिर्फ 2023-24 वाले स्टूडेंट बताएंगे जो भी हमारे फ्रेश स्टूडेंट हैं, राइट। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को एक बार ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। धन्यवाद।